राहूल गांधी को लेकर अब अफिशली तोर पर एलान हो गया है कि राहूल गांधी लोग सबा के अंदर विपक्स के नेता होंगे लगातार तमाम तरीके से कॉंग्रेस के जो सांसद है वो ये मांग उठा देते हैं कि राहूल गांदी को ही वेपक्स का नेता होना चाहिए अभी अभी ऐसा बता जाता है सारे नौ वजे के आस्वास है जो की कॉंग्रेस के राष्टे अध्यक्स है उनके घर पर इंडिया गठबंधन के नेताओं की एक बैठा कुई थी इंडिया ब्लोग उसमें हनुमान बेनिवाल साहिद तमाम जो पार्टियों के जो नेता थे वो सामिलते और वहां उसके बाद में कॉंग्रेस की और सी ये जानकारी दी गई है कि राहूल गांदी का नाम है वो बतौर प्रतिपक्स के नेता के लिए भीज दिया गया है दरसल आप देखिए ये प्रतिपक्स के जो नेता होते हैं वो आम तोर पर कैबिनेट का दरजा होता है अब ऐसे बहुत सारे फैसल हुएते उसके बाद में जब कॉंग्रेस को निनानु सीट आई थी तो उसके बाद में वर्किंग कमिटी की बैठक हुई थी जहां पर ये डिवान की गई थी कॉंग्रेस की और से तो राहूल गांदी ने का था मुझे समय चाहिए अब कुल मिलाकर क्योंकि आप देखिए राहूल गांदी जीतने के बाद में लगाता और मूधी सरकार पर हमला बोल रहे हैं अभी अभी आपने देखा होगा कल जो एक बयान दिया था कि इन 15 दिनों में क्या कुछ हुआ है